हेलो दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप देखेंगे 50 से अधिक जो है important question 1 जुलाई से लेकर 16 जुलाई तक के करंट अफेयर हैं दोस्तों। 2019 के सभी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये होगा, ठीक है। स्टार्ट करते हैं दोस्तों, 1 जुलाई से लेकर 16 जुलाई तक ये आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर हैं जो कि सभी आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। सबसे पहला नंबर जो क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में जल दिवस जो है कब मनाया गया है और किसके द्वारा मनाया गया दोस्तों? तो हाल ही में जल जल दिवस जो मनाया गया दोस्तों वो आपका 12 जुलाई को मनाया गया है। साथ ही साथ बंगाल सरकार के द्वारा मनाया गया, पश्चिम बंगाल सरकार के द्वारा मनाया गया है। 12 जुलाई याद रखेंगे जल दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट जो क्वेश्चन दोस्तों, विश्व एस्टेरॉयड दिवस कब मनाया गया है? विश्व एस्टेरॉयड दिवस कब मनाया गया है? 30 जून 2019 को, 30 जून को दोस्तों आपको मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लिटिल मास्टर के नाम से किसको जाना जाता है? लिटिल मास्टर के नाम से किसको जाना जाता है? सुनील गावस्कर को जाना जाता है। सुनील गावस्कर इसका राइट आंसर हो जाए दोस्तों। साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में सभी लोग बताएंगे मास्टर ब्लास्टर के नाम से किसको जाना जाता है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, यहां पे आपको बताना है क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 का फाइनल मुकाबला किस स्टेडियम में खेला गया? क्रिकेट वर्ल्ड 2019, क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 जो है इसका फाइनल मुकाबला किस स्टेडियम में खेला गया? लॉर्ड्स क्रिकेट ग्राउंड है लंदन में, लॉर्ड्स क्रिकेट ग्राउंड है लंदन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट जो क्वेश्चन दोस्तों, बीसीसीआई का मुख्यालय कहाँ है और इसकी स्थापना कब हुई है? तो बीसीसीआई की जो मुख्यालय है, जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई में है और इसकी स्थापना 1928 में हुई है, 1928 में, ठीक है। बीसीसीआई का मुख्यालय मुंबई में 1928 में इसका जो है स्थापना हुआ है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन दोस्तों जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है करंट अफेयर का, क्रिकेट विश्व कप 2019 में किस गेंदबाज ने पहली हैट्रिक ली है? तो पहली हैट्रिक जो है किस गेंदबाज ने ली है? मोहम्मद शमी ने। मोहम्मद शमी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, साथ ही साथ दोस्तों यहां से एक और क्वेश्चन पूछा गया है, अभी हाल ही में क्वेश्चन पूछा गया है कि जो है सबसे तेज जो है 100 विकेट लेने वाले जो है गेंदबाज का नाम आपको बताना है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पर 2019 वर्ल्ड कप में गोल्डन बॉल किस प्लेयर को मिला है? गोल्डन बॉल जो है वो किस प्लेयर को मिला है? मिचेल स्टार्क को मिला है। कि कहाँ खिलाड़ी है? ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं, ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं मिचेल स्टार्क।
इनको मिला है गोल्डन बॉल। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, cricket world cup the Indian challenge book किसने लिखा है? आशीष रे ने लिखा है। द इंडियन चैलेंज किस, किसने लिखा है बुक, किसने लिखा है? आशीष रे ने लिखा है। सॉरी, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में पूछा सकता है। 2019 विश्व कप में गोल्डन बैट किसे मिला है? गोल्डन बैट किसको मिला है दोस्तों? रोहित शर्मा को मिला है। रोहित शर्मा को मिला है गोल्डन बैट, ठीक है, 2019 विश्व कप में। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों जो आपके एग्जाम में पूछा सकता है, आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप का तेरहवां संस्करण कहां और कब आयोजित किया जाएगा? तेरहवां संस्करण दोस्तों यहां पर पूछा है, तो तेरहवां जो है 9 फरवरी से 26 मार्च तक 2023 तक जो है दोस्तों आपका भारत में आयोजित किया जाएगा। याद रखेंगे, भारत में 9 फरवरी से 26 मार्च 2023 भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन, तेरहवां संस्करण है दोस्तों, ये भी याद रखेंगे आप। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पर क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, आईसीआईसीआई बैंक का टैग लाइन क्या है? इस बैंक का जो है टैग लाइन क्या है? तो दोस्तों इस बैंक का जो टैग लाइन है वो है हम है ना, हम है ना जो है ये इस बैंक का जो है टैग लाइन है। मैं हूं ना, आपने पिक्चर देखा है ना, तो मैं को सिर्फ हटा देना है, हम है ना, आप समझ लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, विश्व युवा कौशल दिवस कब मनाया गया? विश्व युवा कौशल दिवस कब मनाया गया है? 15 जुलाई को दोस्तों, 15 जुलाई को विश्व युवा कौशल दिवस मनाया गया, 15 जुलाई को। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, राष्ट्रीय, राष्ट्रीय वैमानिकी और अंतरिक्ष संगठन यानी कि नासा के प्रशासक कौन है? नासा के प्रशासक का नाम आपको बताएं दोस्तों, तो जिम ब्राइडेनस्टाइन इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, याद रखिएगा, क्वेश्चन आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनाधिकृत पानी बोतलों की बिक्री पर रोक के लिए आरपीएफ द्वारा देश भर में किस नाम से अभियान चलाया गया है? याद रखिएगा दोस्तों, रेलवे में पक्का ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि अनाधिकृत पानी की बोतलों की बिक्री पर रोक के लिए आरपीएफ द्वारा देश भर में किस नाम से अभियान चलाया गया है? तो ऑपरेशन का क्या नाम है दोस्तों? Operation thirst. Next question, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, विश्व भर में 2.5 करोड़ एंड्रॉइड फोन किस वायरस के चपेट में है? ये भी याद रखिएगा, क्वेश्चन आ सकता है। विश्व भर में 2.5 करोड़ जो आपके एंड्रॉइड फोन है वो किस वायरस के चपेट में है? एजेंट स्मिथ, एजेंट स्मिथ जो है वायरस के चपेट में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, एक सर्वेक्षण के अनुसार भारत का कौन सा जगह विश्व का नौवां महंगा ऑफिस लोकेशन है? कनाट प्लेस है दोस्तों, कनाट प्लेस। साथ साथ कमेंट बॉक्स में बताएंगे किस शहर में है ये कनाट प्लेस, कमेंट बॉक्स में सभी लोग बताएंगे। बहुत ही आसान है, आपने मूवी देखा होगा तो फिल्म में भी कई बार ये कनाट प्लेस का जो है जिक्र किया जाता है। एक सर्वेक्षण के अनुसार भारत में कौन सा जगह जो विश्व का नौवां महंगा ऑफिस लोकेशन है, कनाट प्लेस में है दोस्तों। कमेंट बॉक्स में बताएंगे किस शहर में यह है, भारत के शहर में, कौन से शहर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस जो है कब मनाया गया है? 1 जुलाई को दोस्तों, याद करना बहुत ही आसान है, 1 जुलाई 2019 को जो है राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट जो क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में किस कंपनी द्वारा अमेरिकी सॉफ्टवेयर कंपनी रेड हैट का अधिग्रहण किया गया है? रेड हैट का जो है अधिग्रहण किस कंपनी ने किया है ये आपको बताना है। तो आईबीएम कंपनी द्वारा किया गया अधिग्रहण, ठीक है। आईबीएम ने जो है अमेरिका के जो सॉफ्टवेयर कंपनी जो है रेड हैट, इसका अधिग्रहण किया है आईबीएम ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, इंग्लैंड क्रिकेट टीम ने ऑस्ट्रेलिया को हराकर कितने साल बाद विश्व कप फाइनल में पहुंचा? मतलब ये कितने साल बाद जो है ऑस्ट्रेलिया को हराकर जो है विश्व कप फाइनल में पहुंचा, ये आपको बताना था। तो दोस्तों 27 साल बाद, 27 साल बाद इंग्लैंड जो है यहाँ पर विश्व कप में जो है ऑस्ट्रेलिया को हराकर जीता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, एशियाई जूनियर चैंपियनशिप में अंडर 19 में हाल ही में स्वर्ण पदक किसने जीता है? अंडर 19 में जो है यहाँ पर आपको बताना है, एशियाई जूनियर चैंपियनशिप में जो है अंडर 19 में किसने स्वर्ण पदक गोल्ड मेडल किसने जीता है वो आपको बताना है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर भारत के ही हैं और यहाँ पर किसने जीता है? वीर चोटरानी ने, वीर चोटरानी ने जीता है, भारत के हैं जो कि स्क्वाश खेल में जीते हैं। कौन सा खेल है? स्क्वाश खेल है, ठीक है, इसमें इन्होंने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा पदक जीता है? गोल्ड, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, भारत में महिला स्टार्टअप शिखर सम्मेलन 2019 का आयोजन कहाँ किया गया? भारत में महिला स्टार्टअप शिखर सम्मेलन 2019 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है दोस्तों बताना है। तो दोस्तों कोची में, कोचीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, धाविका दुती चंद, धाविका दुती चंद इटली में आयोजित 30वें समर यूनिवर्सिटी गेम्स में महिलाओं की 100 मीटर दौड़ में किस पदक को जीता है? नाम है धाविका दुती चंद और इन्होंने कहाँ पर जीता है? इटली में आयोजित है 30वें समर यूनिवर्सिटी गेम है, ठीक है। महिलाओं की जो है 100 मीटर में इन्होंने जो है गोल्ड पदक जीता है, स्वर्ण पदक इन्होंने जीता है। नेक्स्ट जो दोस्तों क्वेश्चन है, किरियाकोस मित्सो हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में चुने गए हैं? किरियाकोस जो है मित्सो हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में जो है चुने गए हैं? तो ग्रीस के ये प्रधानमंत्री बने हैं, याद रखिएगा, ग्रीस के जो है किरियाकोस मित्सो, ठीक है, ग्रीस के प्रधानमंत्री के रूप में चुने गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, जीएसटी की दूसरी वर्षगांठ हाल ही में कब मनाई गई? जीएसटी की दूसरी वर्षगांठ जो है हाल ही में कब मनाई गई? 1 जुलाई 2019 को, 1 जुलाई को दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में किस देश ने इजरायली टैंक रोधी स्पाइल मिसाइलों को खरीदने हेतु एक सौदा किया है? भारत ने किया है दोस्तों, ठीक है। किसका सौदा किया है? इजरायली टैंक रोधी स्पाइल मिसाइलों को खरीदने हेतु एक सौदा किया है इंडिया ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, किसे बीएसएनएल का सीएमडी नियुक्त किया गया है? नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, किसे बीएसएनएल का सीएमडी नियुक्त किया गया है? पीके पुरवार, पीके पुरवार को। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, इंडियन ओवरसीज, इंडियन ओवरसीज बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में किसने पदभार संभाला है? इंडियन ओवरसीज बैंक के एमडी तथा जो है सीईओ एक ही व्यक्ति हैं और यहाँ पर किसे ये, किन्होंने जो ये पदभार संभाला है? कर्णम शेखर, कर्णम जो है शेखर ने ये पदभार संभाला है। बैंक कौन सा है? इंडियन ओवरसीज, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन दोस्तों, विश्व यूएफओ दिवस कब मनाया जाता है? विश्व यूएफओ दिवस जो है दोस्तों 2 जुलाई को मनाया जाता है, 2 जुलाई इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट जो क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में भारत और किस देश के बीच दूसरे दौरे की रणनीति आर्थिक वार्ता नई दिल्ली में संपन्न हुई? दोस्तों आपको बताना है कि हाल ही में भारत और किस देश के बीच दूसरे दौरे की रणनीतिक आर्थिक वार्ता नई दिल्ली में संपन्न हुई? तो रूस के साथ, भारत और रूस के साथ दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा।
आर्थिक वार्ता हुई है, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में किस सरकार ने पिछले सालों में आत्महत्या कर चुके किसानों को, सॉरी किसानों के परिवारों को सात सात लाख मुआवजा देने का फैसला किया है? आंध्र प्रदेश सरकार ने क्या फैसला किया है? हाल ही में जो है पिछले सालों में जो है आत्महत्या कर चुके किसानों के परिवार को सात सात लाख रुपए का ये मुआवजा देने का फैसला किया है आंध्र प्रदेश सरकार ने। साथ ही साथ जिन लोगों को पता होगा कमेंट बॉक्स में बताएंगे आंध्र प्रदेश में जो है किस पार्टी की सरकार है, कमेंट बॉक्स में बताएंगे अभी जो है किस पार्टी की सरकार है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन दोस्तों देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में पूछा सकता है, हाल ही में किसे विदेश मंत्रालय का, विदेश मंत्रालय के सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? मतलब विदेश मंत्रालय का सचिव का नाम आपको बताएं दोस्तों, तो विकास स्वरूप को, विकास स्वरूप को जो दोस्तों आपका हाल ही में विदेश मंत्रालय के सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। विकास आप याद कर सकते हैं बहुत ही आसानी से, स्वरूप है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, भारत का पहला डिजाइन डेवलपमेंट सेंटर फैशनोवा कहां लॉन्च किया गया है? भारत का पहला डिजाइन डेवलपमेंट सेंटर है फैशनोवा, ठीक है, और ये कहां पर लॉन्च किया गया है? सूरत में दोस्तों। सूरत में साड़ियां वाड़ियां बनती है ना, तो फैशनोवा आप ऐसे याद कर सकते हैं, डिजाइन डेवलपमेंट सेंटर है ये, ठीक है, सूरत इसका राइट आंसर हो जाएगा। साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में जिन लोगों को पता होगा बताएंगे सूरत किस राज्य में है, सूरत जो है वो किस राज्य में है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन तो बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ सकता है, एक दो साल तक ये बना रहेगा, क्वेश्चन पूछा जाता रहेगा। क्वेश्चन है one nation one ration card योजना की शुरुआत कब होगी? कब ये जो है योजना का शुरुआत होगा? क्या है? One nation one ration card योजना का शुरुआत 1 जुलाई 2020 से शुरुआत हो जाएगी। 1 जुलाई 2020 से one nation one ration card का जो है शुरुआत हो जाएगा, ठीक है, 1 जुलाई 2020 से। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विश्वेश्वरैया याद है ना, न्यूज में बना हुआ था, ठीक है, वही आपका क्वेश्चन है। कर्नाटक सरकार ने दुनिया भर में सौर ऊर्जा को बढ़ावा देने के लिए किस प्रसिद्ध इंजीनियर के नाम पर जो है यहाँ पर ये सोलर जो चलाया गया है, सोलर अवार्ड देने की घोषणा किया है, तो यहाँ पर ये नाम मैंने गलती से लिख दिया है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है कर्नाटका विश्वेश्वरैया जो है सोलर, तो आप नाम याद रख सकते हैं, एम विश्वेश्वरैया इनका नाम है। एम विश्वेश्वरैया के नाम पर जो है ये कर्नाटका विश्वेश्वरैया सोलर अवार्ड देने की घोषणा का निर्णय लिए हैं, ठीक है। सौर ऊर्जा को जो है बढ़ावा देने के लिए ये जो है आपका अवार्ड दिया जा रहा है विश्वेश्वरैया, एम विश्वेश्वरैया के नाम पर, ठीक है, याद रखिएगा, क्वेश्चन आ सकता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, विंबलडन टेनिस में इस साल महिला एकल खिताब किसने जीता है? विंबलडन जो है टेनिस में इस साल जो है महिला का एकल खिताब जीता है सिमोना हालेप ने, सिमोना हालेप ने जीता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में किस स्वदेशी एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल का तीन बार सफल परीक्षण किया गया? तीन बार जो है इसका सफल परीक्षण किया गया। स्वदेशी एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है ये, तीन बार इसका जो है परीक्षण किया गया सफल, वो है नाग। नाग जो है एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट जो क्वेश्चन तो वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, जल संरक्षण सुनिश्चित करने वाला पहला राज्य है। जल संरक्षण सुनिश्चित करने वाला पहला राज्य है मेघालय है दोस्तों। साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में आप सभी लोग बताएंगे कौन सा राज्य है जहां पर सबसे ज्यादा जो है वर्षा होती है। ठीक है, जल संरक्षण मेघालय। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में किस पाकिस्तानी खिलाड़ी ने एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट जगत से संन्यास लेने की घोषणा कर दिया है? यहाँ पर कौन सा जो है खिलाड़ी है? शोएब मलिक है दोस्तों, शोएब मलिक, शोएब मलिक इसका राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा, क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, उस भारतीय फुटबॉल खिलाड़ी का नाम बताइए जिसने A I F F player of the year का खिताब जीता है। सुनील छेत्री, सुनील छेत्री हैं उस भारतीय फुटबॉल खिलाड़ी का नाम जिसने A I F F player of the year का खिताब जीता है। साथ ही साथ दोस्तों एक इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन है, ठीक है, वो बताइएगा दोस्तों, यहाँ पर क्या है क्वेश्चन वो मैं बता दे रहा हूं। एक और है जिनका नाम आपको बताना है, सौ से ज्यादा जो है अंतर-, अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाले फुटबॉलर का नाम आपको बताना था। तो दो हैं दोस्तों, ठीक है, इंडिया में ये दो हैं, सुनील छेत्री एक हैं और एक और हैं, उनका नाम बताइएगा, ये दूसरे हैं, ठीक है, पहले जो है उनका नाम कमेंट बॉक्स में बताइएगा। बहुत ही अटपटा सा नाम है, लेकिन देखते हैं कौन कौन लोग बने हुए हैं हमारे वीडियो के साथ, करंट अफेयर के साथ, उनको पर जरूर से जरूर पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, भारतीय क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी हाल ही में कितने वनडे इंटरनेशनल मैच खेलने वाले दसवें क्रिकेटर बन गए हैं? दसवें क्रिकेटर बन गए हैं, कितने मैच खेलने वाले? 350 मैच खेलने वाले, ठीक है, कौन? महेंद्र सिंह धोनी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, वही क्वेश्चन है आपका जो है यहाँ पर बदल करके ले लिया गया है। एम विश्वेश्वरैया के नाम पर जो है सोलर प्लांट है, वही सोलर अवार्ड है, उसी के ऊपर है। वह राज्य किसने, मतलब जिसने यहाँ पर आना चाहिए, जिसने हाल ही में एम विश्वेश्वरैया के नाम पर सोलर अवार्ड देने की घोषणा किया है, तो कौन सा राज्य है दोस्तों? अभी मैंने आपको बताया कर्नाटक। कर्नाटक इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने हाल ही में किस देश को खसरा मुक्त घोषित किया है? खसरा मुक्त जो है घोषित किया है किस देश को? श्रीलंका को दोस्तों। श्रीलंका को जो है खसरा मुक्त जो है घोषित किया है विश्व स्वास्थ्य संगठन ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में किस स्थान पर भारत आसियान त्रिगुट व्यापार मंत्रियों की बैठक आयोजित किया गया? तो आयोजित किया गया दोस्तों नई दिल्ली में। कहाँ आयोजित की गई है दोस्तों आपकी? नई दिल्ली में। क्या आयोजित किया गया है? भारत आसियान त्रिगुट व्यापार मंत्रियों की बैठक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नासा के अनुसार शनि ग्रह के सबसे बड़े उपग्रह टाइटन है दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं, पर किस नाम का ड्रोन भेजा गया है? यहाँ पर किस नाम का जो है टाइटन पर, मतलब शनि का जो उपग्रह है सबसे बड़ा टाइटन, टाइटन पर कोई ड्रोन भेजा गया है, तो सभी आप याद रखेंगे, ठीक है। कहाँ पर भेजा गया है, किस ग्रह के उपग्रह पर? जो है शनि ग्रह के टाइटन उपग्रह पर ड्रैगन जो है फ्लाई नाम का जो है ड्रोन भेजा गया है, याद रखिएगा ड्रैगन फ्लाई। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, बीसीसीआई के किस पूर्व भारतीय कप्तान को बेंगलुरु स्थित राष्ट्रीय क्रिकेट एकेडमी का क्रिकेट प्रमुख नियुक्त किया गया है? राहुल द्रविड़ को दोस्तों प्रमुख नियुक्त किया गया है, ठीक है। बेंगलुरु स्थित जो है राष्ट्रीय क्रिकेट एकेडमी है उसका प्रमुख प्रमुख जो है नियुक्त किया गया है राहुल द्रविड़ को। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार आयोग ने भारत पाकिस्तान के बीच किस विवादित मुद्दे पर अपनी दूसरी रिपोर्ट जारी किया है? किस विवादित मुद्दा है? एक ही विवादित मुद्दा है, कश्मीर संबंधी मुद्दा। इस पर जो है रिपोर्ट यहाँ पर जो है मानवाधिकार, संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार जो है अपना रिपोर्ट जारी किया है दूसरा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? 11 जुलाई को, याद रखेंगे। एक और एक करके भीड़ बढ़ रही है, आपको समझ में आ रहा है ट्रिक? एक एक करके तो बूंद भरता है घड़ा, तो एक एक करके यहाँ जो है भीड़ बढ़ रही है विश्व जनसंख्या पे, ऐसे याद कर सकते हैं। 11 जुलाई को ये होता है, मनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, रिलायंस जियो इसका आंसर हो जाएगा। किस मोबाइल कंपनी ने देश में पहली बार इंटरनेट उपयोगकर्ता के लिए डिजिटल साक्षर पहल की घोषणा किया है? रिलायंस जियो दोस्तों, रिलायंस जियो ने जो है डिजिटल साक्षर की पहल किया है उपयोगकर्ता के लिए, ठीक है, इंटरनेट उपयोगकर्ता के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस स्थान से सदस्यता पर्व 2019 को लॉन्च किया? वाराणसी से दोस्तों। साथ ही साथ कमेंट बॉक्स बताएंगे वाराणसी किस सांसद का क्षेत्र है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा दोस्तों, ठीक है। ये जो है आ, किस स्थान से सदस्यता पर्व 2019 लॉन्च किया है? वाराणसी से, बनारस से दोस्तों, ठीक है। कमेंट बॉक्स बताइएगा कि कौन है सांसद बनारस का। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्रिकेट विश्व कप 2019 में कुल कितने मैच खेले गए? क्रिकेट विश्व कप 2019 में कुल कितने मैच खेले गए हैं, यहां पर आपको बताना है। 48 दोस्तों, 48 इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों, ये थे आपके 50 प्लस करंट अफेयर जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा दोस्तों। एक जुलाई, एक जुलाई से 16 जुलाई तक दोस्तों ये करंट अफेयर मैंने आपको दिया। आशा करते हैं कि हमारा प्रयास, हमारा वीडियो पसंद है तो प्लीज हमारे मोटिवेशन के लिए वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपके कुछ सुझाव हो, सजेशन हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर जरूर लिखिए दोस्तों। और अगर आपने Dekho Sikho Study इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो नीचे रेड का बटन है सब्सक्राइब और बगल में एक बेल आइकन है, Dekho Sikho Study को जो जो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आने वाले सभी वीडियोस के अपडेट मिलते रहे। देखते रहिए Dekho Sikho Study. मिलते हैं वीडियो में, धन्यवाद।